नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मावा बनाने की रेसिपी, क्योंकि मेरे पास बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि मावा बनाने की रेसिपी अपलोड कीजिए, तो उसी को ध्यान में रखते हुए मैंने, क्योंकि अभी बहुत सारे त्यौहार आ रही हैं और मावा की ज़रूरत पड़ेगी, तो मैंने ये रेसिपी अपलोड की है। तो चलिए देख लेते हैं मावा बनाते समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले हम गैस के ऊपर एक कढ़ाई रख लेंगे और फ्रेंड्स आज मैं इसको सिंपल एल्यूमिनियम की कढ़ाई में बनाते समय आपको कौन सी कौन सी बातें ध्यान में रखनी है वो भी साथ साथ बताती रहूँगी। तो यहाँ पे हमने कढ़ाई को एकदम सूखा लिया है, आप इस तरह से देख रहे होंगे ना, बिल्कुल सूखी कढ़ाई है, इसको हमने गीला वगैरह कुछ भी नहीं किया है। अब इसके अंदर हम सीधा ही दूध डाल लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ लीटर दूध लिया है और ध्यान रहे मावा बनाते समय आप फुल क्रीम दूध का ही इस्तेमाल करें, इससे मावा जो है ज़्यादा क्वांटिटी में निकलता है। तो फ्रेंड्स आप देख रहे होंगे अभी दूध जो है थोड़ा सा ठंडा है ये, क्योंकि फ्रिज से निकाला है, इसको ऐसे ही रखा रहने देंगे और उसके बाद में इसको हमें गर्म कर लेना है। तो यहाँ पे दूध अच्छे से गर्म हो चुका है और अब मैं आपको दिखाऊंगी फ्रेंड्स आगे हमें कौन सी कौन सी बातें ध्यान रखनी है। ये जैसे ही गर्म हुआ है, फुल फैट होने के कारण जितना घी था वो ऊपर दिखाई देने लगा है मलाई के साथ में। तो अब इसको हमें गर्म होने के बाद में फ्रेंड्स लगातार चलाते रहना है, क्योंकि दूध जो है गर्म होने के बाद में और कढ़ाई में लगना शुरू हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने इसको कुछ सेकंड के लिए भी बिल्कुल नहीं छोड़ा है, मैं इसको कंटिन्यू चला रही हूँ, क्योंकि मैं इस वीडियो को बिल्कुल आपको परफेक्ट देना चाहती हूँ। मेरे पास बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि हम मावा बनाते हैं तो वो कढ़ाई में लगकर जल जाता है, इसलिए मैं आपको ये सारी जानकारी बता रही हूँ। तो यहाँ पे अब मैं आपको कढ़ाई को चेंज करके दिखाती हूँ फ्रेंड्स। अगर आपके पास नॉन स्टिक कढ़ाई या पैन है तो आप उसके अंदर ही मावा बनाएं, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। और अगर आप सिंपल कढ़ाई में बना रहे हैं तो आप ये बातें ध्यान रखिए। आप देख रहे होगे ना कि दूध कढ़ाई में किस तरह से चिपक गया है। जब हम एक घंटा लगाकर कोई रेसिपी बनाते हैं और वो ख़राब हो जाए तो बड़ी तकलीफ होती है फ्रेंड्स, इसलिए आप कुछ बातों का ध्यान रखें तो आप परफेक्ट मावा बनाकर तैयार कर लेंगे। अभी इसको नॉन स्टिक में हमने डाल दिया है तो कोई टेंशन नहीं है, आपका मन करे जब आप इसको चलाएं और वरना आप इसको मीडियम फ्लेम पे इसी तरीके से पकने दें। लेकिन अगर आप सिंपल कढ़ाई ले रहे हैं, लोहे की, एल्युमिनियम की या फिर स्टील की, उसमें आपको इन बातों का ध्यान रखना है कि जब आप कढ़ाई को गैस के ऊपर रखेंगे ना तो आप कढ़ाई को पानी डालकर उसको गीला कर लें पूरी कढ़ाई को, और फिर उसके बाद में गीली कढ़ाई में ही आप उसके अंदर दूध ऐड करें। ऐसा करने से आपकी जो कढ़ाई है ना वो बिल्कुल भी दूध को नहीं पकड़ेगी, चाहे कितना भी गर्म हो, और आप उसको लगातार चलाते हुए पका लें, बिल्कुल अच्छे से मावा बन जाएगा। और अगर आपके पास नॉन स्टिक कढ़ाई है तो आप उसमें बना लें, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी।
इसके साथ साथ में आप साइड में आप अपना दूसरा काम भी कर सकते हो। जैसे एक गैस पे आपका खाना बन रहा है तो दूसरी गैस पे आपका मावा बनकर तैयार हो जाएगा, क्योंकि इसको हमें लगातार चलाना नहीं होता है, बीच-बीच में एक बार चला लेते हैं और फिर कुछ सेकंड के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं। और अब मैं आपको दिखा रही हूँ, ये हमने बहुत देर के बाद चलाया है लेकिन फिर भी ये नहीं चिपका है। ये देखिए पूरा मावा बिल्कुल आसानी से जो पूरा दूध है वो इस तरीके से निकल आता है, इसमें बिल्कुल भी नहीं लगता है कढ़ाई के अंदर, बहुत ही आसानी से मावा बनकर तैयार हो जाता है। और मावा बनाने में हमें लगभग डेढ़ लीटर का मावा बनाने में हमें 30 से 35 मिनट तक लग जाती है। यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम अभी तक फुल मीडियम पे रखा था तो ये जल्दी से बनकर तैयार हो जाता है। कई बार अगर आप लो फ्लेम पे बनाकर तैयार करते हो तो आपको टाइम लगभग पौना घंटा तक लग जाता है इतने दूध के अंदर। तीसरी बात आपको मावा बनाते समय ये याद रखनी है फ्रेंड्स कि आप इसको फुल आंच पे ही बनाकर तैयार करें। अगर आप बिल्कुल धीमी धीमी आंच पर बनाकर इसको तैयार करते हैं तो मावा जो है आपका हल्का सा लाल कलर का बनकर तैयार होगा, और अगर फुल आंच पे करते हैं आप इसको बनाकर तैयार तो मावा एकदम ही सफ़ेद कलर का आपका बनकर तैयार होगा। और यहाँ पे हमारा जो मावा है वो बनने को है। अब इसमें केवल पाँच छः मिनट और लगेंगी इसी तरीके से। जब ये गाढ़ा हो जाता है ना, उसके बाद में हमें गैस का फ्लेम कम कर देना है और इसको लगातार चलाते रहना है, क्योंकि इसमें से छींटे बहुत ज़्यादा उड़ते हैं तो वो हाथ पे लगते हैं, इसलिए आप इसको मीडियम फ्लेम पे और लगातार चलाते हुए इसी तरीके से गाढ़ा कर लें। मावा बनाते समय चौथी बात हमें ये ध्यान रखनी है फ्रेंड्स, अगर आप मावे से गुलाब जामुन बना रहे हैं तो इस टाइम पे आप गैस का फ्लेम बंद कर दें। और अगर आपको मावा की दूसरी मिठाई बनानी है तो आप इसको थोड़ा सा और पकाकर गाढ़ा कर लें। वैसे ये ठंडा होने के बाद में थोड़ा सा गाढ़ा और हो जाएगा, लेकिन गुलाब जामुन का जो मावा रहता है वो हल्का सा सॉफ्ट होता है, इसलिए आप इससे पहले ही उतार कर इसको गुलाब जामुन बनाने के काम में ले सकते हो। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा मावा बनकर हो गया है तैयार। अब इससे ज़्यादा इसको हम नहीं पकाएंगे। और आप कलर देख रहे होंगे मावा का, ये इसलिए कि हमने इसको फुल आंच पे पकाकर तैयार किया है। इसको पकाने में हमें 35 से 40 मिनट का टाइम लगता है, इससे ज़्यादा टाइम हमें नहीं लगता है। और बहुत ही बढ़िया मावा आपका घर में बनकर तैयार हो जाता है। अब इसको अगर आपको तुरंत यूज करना है तो आप तुरंत मिठाई बना सकते हो, और अगर एक दो दिन के बाद में यूज करना है तो आप इस तरीके से किसी बोल में भरकर ढक्कन लगाकर फ्रिज में रख दें और जब आपका मन करे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। तो फ्रेंड्स आप भी इन बातों को ध्यान में रखकर एक बार मावा ज़रूर बनाकर देखना। मुझे उम्मीद है आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी मावा बनाने में। और अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।